अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट Bushra Shakeel और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेसरीन। जैसे कि आपको पता है कि आज उन्नीस जनवरी है और आज एक बड़ी ही अहम केस की समाअत थी सिटी कोर्ट के अंदर। तो दोनों तरफ से जो है वो वकला पेश हुए, दोनों के दलाइल जो हैं वो कंप्लीट हुए और फैसला जो है वो इंशाअल्लाह ताला परसों सुनाया जाएगा। अब आ जाते हैं दूसरी तरफ। मैं आप जैसा कि एक झूठे और गंदे यूट्यूबर जिसका काम ही सिर्फ झूठ बोलना है, बैठ के गलाजत बकना है, वो जो है उसने आ, कहती थी कि जी मेहदी भाई जो है वो केसेस वापस लेंगे और मेहदी भाई जो है वो खुला के पेपर दायर करेंगी। तो मेहदी भाई आज अदालत में मौजूद थे, उन्होंने ये बात साबित की है, उन्होंने इनको मुंह तोड़ जवाब दिया है कि अगर किसी के जहन में ये बात है कि मैं केसेस वापस लूंगा तो वो अपनी ये भूल जो है वो अच्छी तरह से भूल जाए कि मैं कोई केस वापस नहीं लेने जा रहा। जिन मुलजमान ने, जिन लोगों ने ये सारे जराइम किए हैं, जिन जो जिन्होंने इनकी बेटी के साथ इतनी ज्यादती की है, मैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचा के रहूंगा, इसमें कोई सदाकत नहीं है। फिर वहां पे ये भी बात हुई कि जी एक गंदी यूट्यूबर जो है आ, वो ज़हरा काज़मी से आ, बात करने का या राब्ता होने का दावा करती है कि मेरा उससे राब्ता हुआ है और उसने मुझे बड़ी बातें की हैं, ये किया वो किया। तो उन्होंने उस दावे को भी झुटलाया है। उन्होंने कहा बच्ची के पास आ, कोई भी इस किस्म की डिवाइस नहीं है कि जिससे वो राब्ता कर सके या कुछ। और फिर उन्होंने कहा कि वो राब्ता करना ही नहीं चाहती, वो इतनी ज्यादा इस पूरे टोले से मुतनफ़िर है कि बात करना तो दूर की बात है कि ये उनको देखना भी पसंद नहीं करती है। मैं मेरी वीडियो के लास्ट में देखिएगा कि मैंने मेहदी भाई की जो गुफ्तगू है वो भी आप सुनिएगा कि किस तरह से उन्होंने ये खुला पैगाम दिया है कि वो जो जो लोग यहाँ पे बैठ के बकवासियात करते हैं ना कि केसेस वापस होंगे तो ये अच्छी तरह से अपने जहन से निकाल दें। इस किस्म का कुछ भी नहीं होने जा रहा। मेहदी भाई जो है वो आखिर तक इस केस को लड़ेंगे और जब तक मुलजमान जो है वो अपने कैफरे किरदार तक नहीं पहुंच जाते वो वापस पीछे नहीं हटेंगे। ये उन्होंने खुला जो पैगाम दिया है और उन्होंने कहा कि जो ये लोग ख्वाब देख रहे हैं ये देखते रहें। तो इंशाअल्लाह ताला आप देखें आगे आगे कि बहुत बहुत सारे इंकशाफात जो हैं वो होने जा रहे हैं। और बच्ची ने, जैसा कि हम पहले भी कहते आए हैं, बच्ची ने अपनी फैमिली को बहुत सारी चीजें बताई हैं, बहुत कुछ बताया इस पूरे टोले के बारे में, जो जो कुछ उसने बताया तो वो इंशाअल्लाह ताला वक्त के साथ साथ आप सबके सामने आएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये ये कहती थी कि जी मेहदी भाई ने अपना घर चेंज कर लिया है और वो वहां से चले गए हैं। तो मैं ये भी बताना चाहूंगी कि मेहदी भाई जो हैं वो अभी भी उसी घर में रह रहे हैं जिस घर से ज़हरा काज़मी को वरगला के लेके आया गया था, वो अभी भी वहीं पे रह रहे हैं। वो जो मजहर हुसैन इनका नेबर है वो इनको झूठियां मतलब झूठी चीजें बताता रहता है इसके साथ ताल्लुक बनाने के लिए। मुझे नहीं पता वल्लाह आलम कि क्या इसके साथ उसका ताल्लुक है, मेहदी भाई के जो नेबर है उसके साथ, मजहर हुसैन के साथ क्या ताल्लुक है। तो बहरकैफ वो इसके साथ जैसा झूठ बोलता है ये वैसे ही आके झूठ बोल देती है बगैर तस्दीक के। तो नाज़रीन आप ये वीडियो देखें जिसमें Mehdi ali kazmi जो हैं वो खुद बता रहे हैं सारी बात के किस तरह से वो क्या करने जा रहे हैं। तब तक के लिए Bushra Shakeel को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।
आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हमारे घर में खुशियाँ लौटाई हैं और ये सब आप लोगों की मेहनत और सब लोगों की दुआओं से हुआ है।
तो मेहदी भाई, नींद कैसी आ रही है आजकल?
जिस तरह पहले आया करती थी इस केस से पीछे, बिल्कुल अब वैसे नॉर्मल पुरसकून नींद। और मैंने सुना है कुछ लोगों की नींद उड़ भी गई।
आते हैं।
जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है कि बच्ची और हम सब बहुत खुश हैं। बल्कि आज आ, हम लोग एक जगह पे इनवाइट थे, एक छोटी सी पिकनिक पर जा रहे थे, तो मेरी फैमिली बच्ची समेत वो सब लोग जा चुके हैं। मैं चूँकि यहाँ पे कोर्ट की प्रोसीडिंग थी, ये कंप्लीट करके तो अब मैं उन, उनके पीछे जा रहा हूँ। एक दफ़ा फिर ये जो कुछ लोग क़यास आराइयाँ कर रहे थे कि अब बच्ची घर आ गई है और अब मैं कोर्ट में इसे फॉलो ही नहीं करूँगा, मेरा ख्याल है कि वो डे ड्रीमिंग के शौकीन हैं। वो दिन में ख्वाब देखते हैं और अभी तक उनके दिन के सारे ख्वाब झूठे साबित हुए। तो ये भी वैसे ही है। मैं अगर मैं इस वक्त चुप करके बैठ जाऊं तो जो हमने पहले दिन से ये बात की थी कि हम इसे एक टेस्ट केस बना रहे हैं और ये कौम की, ये सिर्फ मेरी बेटी का केस नहीं है बल्कि पूरे पाकिस्तान की बेटियों का केस है, तो मैं पूरे पाकिस्तान की बेटियों का केस फ़ाइट कर रहा हूँ। इस तरह के मुलज़मान जिन्होंने इस तरह की का जुर्म किया होता है, तो जब तक उन्हें पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सख्त तरीन सज़ाएँ ना हो, और ख़ुसूसन इस केस के अंदर, तो मैं तो अपने आखिरी सांस तक ये केस फ़ाइट करूँगा। और जो लोग ऐसी बातें कर रहे हैं वो सिर्फ क़यास कर रहे हैं। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आप सबका तआवुन, ख़ुसूसन तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स और जितने भी मीडिया पर्सनस हैं, सोशल मीडिया हो या मेन स्ट्रीम मीडिया हो, मैं उन सब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। मुअज़्ज़िज़ अदलिया का शुक्रिया अदा करता हूँ और तमाम लोग जिन्होंने मेरे लिए दुआएं की, मैं उन सब का शुक्रगुज़ार हूँ।